Siblings. आज के वीडियो का विषय है कि अंग्रेजी के शब्द Siblings का हिंदी में क्या अर्थ है। सबसे पहले यदि आप सही spoken English सीखना चाहते हैं तो आप अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरे द्वारा प्रकाशित प्रतिदिन नए वीडियो देखते रहिए और सीखते रहिए। मुझे एक बात बताइए, आपके कितने सगे भाई एवं बहन हैं? आपके सगे भाई एवं बहन को आप अंग्रेजी भाषा में सिबलिंग कहते हैं और सिबलिंग का बहुवचनी रूप है Siblings. अंग्रेजी भाषा के शब्द Siblings के लिए हमें हिंदी भाषा में यह शब्द उपलब्ध हैं, सहोदर, समाभासी अथवा सहदर। यदि आपके एक से अधिक सगे भाई या बहन हैं तो आप उन्हें एक साथ संबोधित करने के लिए अंग्रेजी भाषा के शब्द Siblings का उपयोग कर सकते हैं। उदाहरण के लिए मान लीजिए कि आप अपने माता-पिता की कुल मिलाकर चार संतानें हैं, उन चारों में से एक आप हैं। तब ऐसे में यदि आप अपने स्वयं के अतिरिक्त अपने बाकी तीन सगे भाइयों एवं बहनों को एक साथ संबोधित करना चाहें तो आप अंग्रेजी के शब्द Siblings का उपयोग कर सकते हैं। यहाँ पर यह ध्यान में रखिए कि इस बात से कोई अंतर नहीं है कि आप स्वयं पुरुष हैं अथवा स्त्री हैं, एवं इस उदाहरण में आपके अतिरिक्त आपके माता-पिता की तीनों संतानें पुरुष हैं अथवा स्त्री हैं अथवा पुरुष और स्त्री हैं। अंग्रेजी के शब्द Siblings का उपयोग हर परिस्थिति में सही है। इस उदाहरण में आप इस वाक्य का उपयोग करेंगे, I have three siblings. एक बार पुनः सुनिए, I have three siblings. अंग्रेजी के इस वाक्य का हिंदी में अर्थ है कि मेरे तीन समाभासी हैं अथवा मेरे तीन सहोदर हैं अथवा मेरे तीन सहदर हैं। अब आप एक कार्य करिए, अपने Siblings के साथ इस वीडियो को अभी शेयर कर दीजिए और यदि आपको Siblings का हिंदी में अर्थ क्या होता है समझ में आया है तो इस वीडियो को लाइक तो कर ही दीजिए। धन्यवाद।